हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn to earn. Myself C A Tushar Makkar. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं bond market में जो दो रेट होते हैं, coupon rate और यील्ड रेट, उन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होता है, यील्ड रेट किस तरीके से कैलकुलेट करा जाता है, coupon rate के बारे में भी डिस्कशन करेंगे और समझेंगे कि किस तरीके से क्या चीज़ आपको कब किस समय पे देखनी चाहिए। तो इस पूरी वीडियो के अंदर बने रहिएगा। एक वेबसाइट मैंने खोली हुई है, आपके सामने आ रही है गोल्डन पाई डॉट कॉम। तो अगर आपको सबसे पहले तो आप किसी भी वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं for your analysis and for your purchases of bonds. तो अगर मैं अभी मैंने गोल्डन पाई ओपन करी हुई है, गोल्डन पाई के अंदर जब मैं आपको एक bond को लेकर, हम एक एग्जांपल को लेकर उसके थ्रू समझेंगे कि coupon rate क्या होता है, यील्ड क्या होता है, कैसे निकाली जाती है यील्ड, उसके थ्रू समझेंगे। सबसे पहले तो आप क्या करिए, डिस्कवर बॉन्ड्स में आ जाइए। डिस्कवर बॉन्ड्स में जब आप आएंगे तो मान लीजिए मेरे को, मैं कोई एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ इसके अंदर, कोई पुराना bond, जैसे आईडीबीआई का एग्जाम्पल ले लेते हैं, आईडीबीआई बैंक का। तो आप देखेंगे यहाँ पर आईडीबीआई बैंक के अंदर इसका जो coupon rate जो चल रहा है, जो coupon rate है इसका 9.5% पर एनम और इसकी जो यील्ड चल रही है दैट इज़ 8.3295% पर एनम। देखो पहले ना मैं आपको समझाता हूँ, उसके बाद करके भी देखेंगे एक एग्जांपल के थ्रू दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। तो coupon rate क्या होता है, जिस दिन मेरे डेट पर, जिस भी रेट, जिस भी दिन मेरा इशू हो रहा है bond, उसके ऊपर जो फेस वैल्यू होती है, उसके ऊपर जो मिलने वाला जो इंटरेस्ट होता है उसको बोलते हैं coupon rate. तो जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं, देखो आप फेस वैल्यू यहाँ पर आ रही है 10 लाख और coupon rate है 9.5%, यानी कि 95,000 का इसका कैश फ्लो होना चाहिए ईयरली। तो आप देखिए इंटरेस्ट जो मिल रहा है 95,000 मिल रहा है ईयरली, ठीक है। तो ये हो गया coupon rate. Coupon rate यानी कि जो भी फेस वैल्यू के ऊपर होने वाला जो भी इंटरेस्ट मेरे को मिलेगा उसको बोलते हैं coupon rate, ठीक है। इंटरेस्ट रेट भी बोल सकते हैं आप इसको। तो coupon rate बोला जाता है bond market के अंदर। अब अगर मैं यील्ड की बात करूं, यील्ड बेसिकली कैसे देखा जाता है, आप देखिए अभी जो मार्केट प्राइस चल रहा है, अगर आप इसके अंदर इस आईडीबीआई का bond परचेज करना चाहेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले देखिए इतना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, दस लाख पिचासी हज़ार टू सेवन नाइन, दो सौ उन्नासी, तो इतना आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जाके आपको एक bond मिलेगा, ठीक है। तो आप देखिए आप क्या कर रहे हैं, 85,000 एक्सेस पे कर रहे हैं, लेकिन उस एक्सेस के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे कैलकुलेटेड है कि एक्रूड इंटरेस्ट, यानी कि उसमें आप देखिए यहाँ पर क्या है, आप देखिए बेसिकली जब इंटरेस्ट जो मेरे को मिलता है, इंटरेस्ट जो मेरे को मिलता है इसमें लिखा हुआ 3 फरवरी 2025, यानी कि हर 3 फरवरी को मेरे को इंटरेस्ट मिलता है। तो आप देखिए कुछ पीरियड, देखिए अभी कितना पीरियड बाकी है, 3 साल 5 महीने 15 दिन बाकी है, यानी कि अगर मैं बात करूँ जो लास्ट इनको मिला होगा वो कब मिला होगा, ती, 3 फरवरी 2021 को, ठीक है। यहाँ पे पेमेंट टर्म जो है वो ईयरली है। पेमेंट टर्म यानी कि कि कब मिलने वाला है पैसा, जैसे ईयरली भी हो सकती है, क्वार्टरली भी हो सकती है, मंथली भी हो सकती है, 6 सिक्स मंथली भी हो सकती है, हाफ ईयरली इसे बोलते हैं, तो वो भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर क्या है, ईयरली मिल रहा है, यानी कि पिछले छः महीने पंद्रह दिन से, छः महीने पंद्रह दिन से कुछ भी इंटरेस्ट इस जो भी Bond होल्डर होगा उसको नहीं मिला होगा, ठीक है। तो जो इंटरेस्ट नहीं मिला होगा तो क्या हो रहा होगा, एक्रूड हो रहा होगा वो। अब जब भी आप Bond परचेज करेंगे तो उसमें आपको एक्रूड इंटरेस्ट मिलेगा, समझ रहे हैं आप, मतलब ऑलरेडी वो Bond एक एक्रू कर चुका है एक इंटरेस्ट जो कि बावन हज़ार का अमाउंट आ रहा है, यानी कि छः महीने छः महीने पंद्रह दिन का जो एक्रूड इंटरेस्ट निकल के आएगा वो बावन हज़ार तीन सौ पंद्रह आएगा। यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट, यानी कि मेरी जो बाकी बची हुई वैल्यू क्या रहेगी, दस लाख बत्तीस हज़ार, दस लाख बत्तीस हज़ार मैं उस Bond के दे रहा हूँ, उसमें जो एक्रूड इंटरेस्ट अगर मैं हटा दूँ तो मैं Bond के कितना दे रहा हूँ, दस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये, समझ रहे हैं आप। तो दस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये मैं दे रहा हूँ और एक्रूड इंटरेस्ट मेरा है बावन हज़ार तीन सौ पंद्रह रुपये। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है कि मैं जब अगर मैंने अगर मैंने स्टार्टिंग में इस Bond में डाला होता पैसा तो मेरे को कितना पैसा देना होता, दस लाख रुपए उस समय पे जब ये इशू हुआ होगा, ठीक है। मान लीजिए फेस वैल्यू पे इशू हुआ होगा तो दस लाख पे मेरे को दस लाख इसको देना पड़ता, दस लाख मेरे को देना पड़ता। लेकिन अभी अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो मेरे को कितना देना पड़ेगा, दस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये। इसकी वजह से ड्यू टू दिस अमाउंट, मतलब बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये की वजह से ये कम भी हो सकता है, मतलब दस लाख से नीचे भी हो सकता है ये अमाउंट, दस लाख से ऊपर भी हो सकता है, लेकिन अभी क्या है ये ऊपर अमाउंट है। तो बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ जो मैं एक्सेस अमाउंट दे रहा हूँ, पे कर रहा हूँ इस Bond के लिए, उसकी वजह से मेरे को उस बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये की वजह से मेरा जो यील्ड है वो वेरी हो जाएगी। अगर ये दस लाख ही अमाउंट होता तो मेरी कोई भी वेरी नहीं होती यील्ड, समझ रहे हैं आप। या बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ की वजह से मेरी यील्ड जो है वो देखिए कम हो गई है। क्यों? क्योंकि मैं बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये में एक्सेस पे कर रहा हूँ उसी सेम Bond के लिए जो फेस वैल्यू जब ये इश्यू हुआ होगा तो दस लाख पे इश्यू हुआ होगा, समझ रहे हैं आप। अब ये रीज़न क्या हो सकता है, वही अगेन डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट चलता है यहाँ पर भी कि अगर मेरी डिमांड ज़्यादा है तो यहाँ पे मैंने बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये इसलिए मैं एक्सेस पे कर रहा हूँ। तो बत्तीस हज़ार जब नौ सौ चौंसठ रुपये में मैं एक्सेस पे कर रहा हूँ तो मेरी यील्ड ऑटोमेटिकली जो coupon rate है उससे कम आ जाएगी। यही अगर मेरा जो अमाउंट होता वो दस लाख से नीचे होता तो मेरी यील्ड ज़्यादा होती, ठीक है। अब ये यील्ड निकाली कैसे जाती है उसको थोड़ा सा समझते हैं। तो इस एग्जाम्पल में आ जाते हैं। अभी मैं इसमें से तो मान लीजिए जो एनुअल इंटरेस्ट है मेरा, एनुअल इंटरेस्ट कितना मिल रहा है मेरे को, नाइन्टी फाइव थाउजेंड। पहले तो ये यहाँ पे पंच कर दीजिए, मैं आपको समझाऊंगा भी सही ये फॉर्मूला कैसे ड्राइव हुआ है। तो एनुअल इंटरेस्ट को यहाँ पे डाल दीजिए। Maturity amount of bond, maturity amount क्या है Bond का, वो दस लाख ही है। जो आपको जब दो तीन फरवरी दो हज़ार पच्चीस आएगी तो आपको जो Maturity अमाउंट मिलेगा वो दस लाख ही मिलेगा। तो यहाँ पे दस लाख का आप अमाउंट डाल दीजिए। उसके बाद principal amount excluding accrued interest, तो प्रिंसिपल अमाउंट जो है आपका दस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ है, तो यहाँ पर आप इसको डाल दीजिए दस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये। टाइम पीरियड कितना रिमेनिंग है, तो आपको यहाँ पर टाइम पीरियड आप देखेंगे तीन साल पाँच महीने पंद्रह दिन। तो यहाँ पर मैं अगर बात करूँ तो थ्री पॉइंट फाइव डाल देता हूँ मैं अभी के लिए, थ्री पॉइंट फाइव। तो ये मेरा एक फॉर्मूला, अब सब कुछ मेरा जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूले के थ्रू ड्राइव होगा। आप देखिए यहाँ पर जो मेरा maturity अमाउंट आया, maturity माइनस करंट वैल्यू जो आई वो आई बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ की, ये फॉर्मूले के थ्रू ड्राइव हुआ है। उसके बाद मेरा एक अमाउंट निकल के आया है, ये मेरा ईयरली अमाउंट निकल के आया है कि कितना मेरे को इसकी वजह से लॉस हो रहा है या बेनिफिट हो रहा है। तो यहाँ पर अभी मैं समझाऊंगा आपको। उसके बाद एक फॉर्मूला मैंने लगाया, फेयर जो मेरी जो मेरी फेस वैल्यू है या मैं जो बोलूँ Maturity वैल्यू है जो भी मेरी, प्लस करंट वैल्यू जो भी है, तो Maturity अमाउंट और प्रिंसिपल वैल्यू जो भी है मेरा, दोनों को प्लस करा, डिवाइड बाई टू करा, इससे मेरा जो यील्ड है एट पॉइंट फोर टू मेरा अराउंड अराउंड वही निकल के आ रहा है। यहाँ पे इसका रीज़न ये हो सकता है क्योंकि मैंने यहाँ पर ये थ्री पॉइंट, अगर इसमें इसको थ्री पॉइंट फोर एट करूँगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने परसेंट जो है अमाउंट है लमसम ले लिया है, क्योंकि ये थ्री ईयर फाइव मंथ्स पंद्रह दिन है, तो मैंने आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये एग्जैक्टली ऑलमोस्ट सेम आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए यील्ड जो मेरी ये आ गई है, ठीक है, Yield to Maturity मेरी आ गई। तो इस तरीके से ये Yield to Maturity निकाली जाती है। अब ये निकाली कैसे है वो मैं समझाता हूँ आपको। सबसे पहले मैंने क्या करा, सबसे पहले तो मैंने, आप समझिए यहाँ पर ये Maturity माइनस करंट वैल्यू, मतलब Maturity जो अमाउंट है और जो करंट वैल्यू जो चल रही है, मेरे को बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये का लॉस होगा अगर मैं अगर मान लीजिए मेरे को कुछ भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, कुछ भी इंटरेस्ट नहीं मिलता तो मेरे को बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये का लॉस होगा अगर मैं आज की करंट वैल्यू पे परचेस करके मैं दस लाख रुपए की Maturity पे सेल करता हूँ, ठीक है, ती, तीन फरवरी दो हज़ार पच्चीस को। तो अगर मैं देखूँ बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये का मेरे को लॉस हो रहा है अगर मैं आज की मैच्योर, आज की करंट वैल्यू पे परचेस करके दस लाख रुपये पे मैं उसको मैच्योर करूँगा। तो मैं अगर ईयरली निकालूँ, ईयरली कितना रुपये का लॉस हो गया मेरे को, नाइन फोर सेवन टू ईयरली मेरे को लॉस हो गया। अब उसके बाद मैंने क्या करा, उसके बाद आप देखिए क्या करा मैंने, जो भी मेरी, जो भी मेरा नाइन फोर सेवन टू जो ईयरली लॉस हो रहा है और जो भी मेरा इंटरेस्ट आ रहा है, यानी अगर मैं टोटली में, टोटलिटी में अगर मैं बेनिफिट देखूं तो साल का मेरे को बेनिफिट कितना हो रहा है, eighty five thousand five two seven. यहाँ पे नीचे देखिए eighty five five two seven का मेरे को नेट, यहाँ पर मैं निकाल देता हूँ, eighty five five two seven का मेरे को नेट में लॉस हो रहा है और नेट में प्रॉफिट हो रहा है अगर मैं एनुअल इंटरेस्ट को जोड़ के साल का मैं देखूँ तो। उसके बाद अगर मैं, मैंने क्या करा, जो भी, जो भी इसकी फेस वैल्यू थी, जो भी इसकी, जो भी इसकी Maturity अमाउंट था, उसमें प्लस करा जो करंट वैल्यू है, दोनों को प्लस करके मैंने डिवाइड कर दिया बाय टू। ये ऐसा क्यों करा, क्योंकि मेरा जो ऑन एन एवरेज कितना पैसा फंसा हुआ है वो मैं देखूंगा कि कितना पैसा मेरा इन्वेस्टेड है यील्ड निकालने के लिए। क्योंकि मैंने जब डाला दस लाख, जब मैंने डाला कितना डाला मैंने दस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये, लेकिन जब मेरे को मिलेगा दस लाख मिलेगा तो मैंने एवरेज प्राइस निकाल लिया कि मेरा एवरेज कितना अमाउंटेड इन्वेस्ट रहेगा इसके अंदर, ठीक है। तो मैंने जो एवरेज देखा तो मैंने देखा दस लाख सोलह हज़ार चार सौ बयासी रुपये इन्वेस्टेड रहेगा। इस तरीके से जो मेरी यील्ड है this plus this divide by this, इस तरीके से मेरी Yield to Maturity मेरी निकल के आ गई।
ठीक है। तो yield to maturity अगर यही अगर मेरा अमाउंट मान लीजिए नौ लाख बत्तीस हज़ार होता है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको, नौ लाख बत्तीस हज़ार मेरा अमाउंट होता तो मेरी देखिए yield to maturity बढ़ जाती, ठीक है। सब कुछ ये डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट चलता है यहाँ पर भी कि अगर मेरी क्या किस तरीके से यील्ड मूव करेगी, ऊपर बढ़ेगी नीचे बढ़ेगी। अगर कोई बैंक, अगर मान लीजिए किसी बैंक ने कोई Bond इशू करा, दस परसेंट के रेट से इशू करा, लेकिन वो बैंक की हालत इस तरीके से है कि जब मर्जी डिफ़ॉल्ट कर सकती है, मतलब मान लीजिए वो पेमेंट ही नहीं कर पाएगी इन फ्यूचर, तो क्या होगा कि लोग उससे थोड़ा सा दूर जाएंगे, मतलब उसकी डिमांड कम हो जाएगी, सप्लाई उसकी ज़्यादा हो जाएगी। उस चक्कर में क्या होगा, उसका जो yield to maturity है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। जब yield to maturity, क्योंकि इसका जो रेट है वो कम आ जाएगा, प्राइस कम आ जाएगा, उसका yield to maturity इसका इंक्रीज हो जाएगा। सेम अदरवाइज मान लीजिए कि कोई बैंक है जिसने Bond इशू करे और वो बैंक न्यू आया था उस समय पे, इसलिए उसने क्या करा था, पंद्रह परसेंट पे मान लीजिए Bond इशू कर दिए थे, ठीक है। तो पंद्रह परसेंट पे अगर Bond इशू कर देते और मान लीजिए वो बैंक की परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया रही है पिछले दो तीन साल के अंदर कि वो अच्छा खासा उसकी प्रॉफिट भी अर्न हो रहा है, सब कुछ उसकी फेवरेबल कंडीशन है, मार्केट में उसका नाम भी है, उस वजह से क्या होगा, उसका जो yield to maturity है वो कम आ जाएगा, क्योंकि उसका जो रेट होगा, अमाउंट होगा, वो बढ़ने लग जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा होगा yield to maturity और जो coupon rate है उन दोनों के बीच का क्या डिफरेंस है और इस तरीके से किस तरीके से Bond market के अंदर yield to maturity काम करती है। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर video पसंद आई है तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much.